Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पोहा। पोहा आपने कई बार खाया होगा, लेकिन इस तरह से बनाकर कभी नहीं खाया होगा। अगर एक बार आप इस तरह से बनाकर खा लेंगे ना, तो मैं आपको पक्का गारंटी देती हूँ आप इसी तरह से बनाकर बार बार खाएंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक कप लिया था पोहा। पोहा को मैंने अच्छी तरह से दो बार पानी से धो लिया है। धोकर पानी बिल्कुल निकाल दिया है, बिल्कुल पानी इसमें नहीं रहना चाहिए। तो पोहा हमारा सामने तैयार है। तो अब हम डालेंगे इसमें कुछ चीज़ें, तो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं ले रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर, या थोड़ी सी ज़्यादा भी ले सकते हैं। और इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच चीनी यानी कि शुगर। आप पाउडर शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये है आधा नींबू, तो आधा नींबू का रस भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है शुगर से और ये नींबू का रस इसमें मिक्स करने से। और हल्दी तो कलर के लिए है। तो मिक्स कर देते हैं इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से पोहे में। तो पोहे को हमने रेस्ट के लिए रखना है कम से कम 10 से 15 मिनट, ताकि जो पोहा है ना अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाए, बिल्कुल इसका दाना अलग-अलग हो जाए। तो तभी हमारा जो पोहा है ना बिल्कुल खिला खिला बनेगा। अगर थोड़ी सी हल्दी कम लगे तो आप थोड़ी सी इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो इसे कवर करके रख देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना खिला खिला हमारा पोहा तैयार हुआ है और शुगर भी इसमें मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम करेंगे ऑन और रख देंगे उसके ऊपर पैन। इसे रख देते हैं साइड पर। तो पैन मैंने रख दिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑलिव ऑयल। आप कोई भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं इसमें ऑलिव ऑयल ही ऐड कर रही हूँ। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हमारे मूंगफली, कच्ची मूंगफली है, इसे हमें भूनना है, अच्छी तरह से फ्राई करना है ताकि ये अच्छी तरह से क्रिस्प हो सके। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलर चेंज हो गया ना, तो मूंगफली हमारी अच्छी तरह से भून चुकी है। तो निकाल लेते हैं इसे बाउल में। और देखिए इसी ऑयल में हम डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने। साथ में ही डाल देते हैं बिल्कुल फ्रेश करी पत्ता। आप अगर आपके पास ड्राई है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से तड़कने देते हैं ताकि ये थोड़े से फ्राई हो जाएं।
बहुत ही कम मसालों में हम ये पोहा बनाकर तैयार करेंगे और जो खाने में इतना ज़बरदस्त। तो ऐड कर देते हैं इसमें पोहा और इसे अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। और जो इसमें हमने हल्दी ऐड की है ना, वो कच्ची होती है, तो इससे इस तरह से भुनने से हल्दी बिल्कुल पक जाती है। और इसी स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देते हैं हमारा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो लीजिए, ये भी हो गया मिक्स। तो फ्लेम इसकी मैंने लो की है, लो फ्लेम पे ही मैं इसे अच्छी तरह से चलाते हुए भून रही हूँ। हाई फ्लेम करेंगे तो जल्दी से ये मतलब कि बर्न हो जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे कटे हुए प्याज। तो तड़का लगा के तो आपने कई बार पोहा खाया होगा, लेकिन आप एक बार इस तरह से भी खा के देखिए, आप इसी तरह से बना बना कर बार बार खाएंगे और झटपट से बन जाता है, समय भी इसमें ज़्यादा नहीं लगता। तो प्याज भी ऐड कर दिया, टमाटर भी ऐड कर दिया, हरी मिर्च भी ऐड कर दिया और अब ये मूंगफली के दाने भी। तो सभी चीज़ें इसमें ऐड हो चुकी हैं। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या इसमें आप कोई और फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से बनाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा पोहा बनकर तैयार हो गया झटपट से, और मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगी। देख रहे हैं ना आप। तो अब हम इसमें डाल देते हैं कटा हुआ हरा धनिया, और बढ़िया टेस्ट आएगा। मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से। तो फ्रेंड्स, पोहा हमारा बिल्कुल तैयार है। बना कर देखिए और खा के देखिए और मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी सिंपल सिंपल वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। दोस्तों, फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।